तो देखे इस वीडियो में दो कॉलेज के इंपोर्टेंट अपडेट है जिसका डी सी नोटीस आउट हो चुका है तो जो पहला कॉलेज है जलपाईगरी गॉर्मेंट एंजिनिंग कॉलेज आप देख सकते हो यह आज ही नोटीस आयो है 20th सिप्टेंबर को ठीक है और कल्यान गॉर्मेंट का पहले से आचुका था तो दोनों ही डिसकास कर रहे होंगे क्या प्रोसेस है कैसे अपलाई करना आपको ठीक है तो सिंप्ली आप देख सकते हो जलपाईगरी कॉलेज है दोनों ही काफी अच्छे कॉलेज में काफी highly recommend करता हो जो टॉप के फोर कॉलेज है सार ECIT तो यह total seats मौझूद है जो general है जो reservation है ठीक है तो आपको इसको definitely claim कर सकते हो अगर आपका rank एक अच्छा है ठीक ठाक है और स्टिल कोई branch बढ़िया है नहीं मिल ला है तो ठीक है budget list publish किया जाएगा 23rd September को ही एंद दिन आपका का नाम है इन आपको जलपायगरी जाना पड़ेगा ठीक है कब जाना पड़ेगा 26th September 1130 से start होगा जो counseling है जो admission process है ठीक है तो अभी कोई fee pay नहीं करना है सिंप्ल आपको अगर नाम अगा में में जाके अटेंड करना पड़ेगा बाकी जो fee से देख सकते हो आपको वहाँ पर instant admission करवाना पड़ेगा अगर आपका वहाँ पर counseling में नाम आता है तो ठीक है तो इसका process बता दिया गया कैसे payment करना पड़ेगा सब कुछ details बता देगा य ठीक है बाकी यह जो application form है application form को प्रिंट करवा लेजेगा सो रट वहाँ पर जो जाओगे तो यह form फिलापुर के college में submit कर सकते हो तो यह तो रपका जल पाईगरी का कल्यानी गहर्मन का कल्यानी गहर्मन का भी कुछ वैसे similar है dates अलग अलग है तो पहले तो देख लोग क्या क department अच्छा है यहां का वो कल्यानी हुई है जल पाईगर डिपार्टमेंट और गुड अगर आपको interest है थोड़ा बहुत भी yes you can choose it ठीक है तो इसका जो dates है देख सकतो इसका भी एक यह form के link अब देखिए ठीक है click on the following link to apply or copy the link and paste in your browser तो apply करना है कब तक apply करना है 27 September last date है 11 बज commit list है यह colleague का जो official site है वहाँ पर यह आपको update देखनों को मिल रहा होगा ठीक है तो सेम वही process है जलपाईगी जैसा ही अगर आपको काउंस्टी में नाम आता है आपको अपर इंस्टेंट करवाना पड़ेगा सब कुछ details मेंशन कर दिया गया नो कैस्पेमेंट विल बी अलाओड विल एकसिप्टेट तो इसका भी आप देख लिए पीडिएफ में कैसे क्या बुला गिया और होप और कुछ आपको दिक्कत नहीं आ रहा होगा अब देखो जो एंटी रेगिंग है जो मेडिकल है फिटनेस है यह बात में भी देने से चलेगा अब देखो ऐसा जरूरी नहीं है कि आपका मेरिट लिस्ट में नाम है तो अपका एनमिशन हो ही जाएगा वो बस कॉल किया जा रहा है सपोस्ट टोटल सी कॉल किया जाएगा और पूछा जाएगी हाँ आपको कौन सा ब्रांच चाहिए अगर ब्रांच होगा तो दिया जाएगा नहीं है तो नहीं दिया जाएगा डिपेंडिंग इस्ट्रों क्या रिक्वार्मेंट तो कुछ ऐसा काउंसलिंग होता है या पर कोई चॉइस फिल न सब्सक्राइब कीजिए और इन फूचर आप जो कॉलेज स्टुडेंट हो आपके लिए काफी अच्छी अच्छी वीडियो आ रही होंगे